हलो नमस्ते वेलकम तो मैथ अधिक्शन रो यो वीडियो मा में डिस्केशन करने साँ नेपाल राष्ट्र बैंक को लेबल फॉर को सेकेंड पीपर रो क्रिसी पिकास बैंक लिमिटेट को लागी एऊटा इम्पोर्टेंट टोपिक जसको टाइटल रो एको सा ताइम अन अधिक्शन को चरसा करने साँ वीडियो एक दो मुस्फुल सा तेसले असला अन समाहिरन वाला विदा विदा वेस्टिंग मस्ताइम लिस्केशन को टाइटल रो क्विशिन नम्र 1 A & B can complete a job in 12 देश एर भीले मीले रो कुने योड़ा काम बार दीम गरन सक्सन बोथ B & C working alone can finish the same job in 16 days यो sentence अलिगरी महत पून सा यसला ध्यान देर पौरन वाला वोथ B & C working alone can finish the same job in 16 days को मतला वाला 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 वाले येरी काम गरन्योबने उन्यवरू प्रत्येकलाई 60-60 दिन लाक्स B एकले लाई 60 दिन लाक्स R C एकले लाई 60 दिन लाक्स एकदम तैन देर पौरन वालाईद A & B work together for 4 days A रब B ले संगाई मिले र 4 दिन सम्मा काम गर्यो Then A leaves, तेस पसाड़ी A ले काम गर्यो And B continues for 2 more days रब B ले चाई एकले 2 दिन अरू काम गर्यो जस्ते A ले तर 4 दिन पसी काम गर्यो तेसको 2 दिन सम्मा अरू B एकले ले काम गर्यो Then B leaves, तेस पसाड़ी B ले पनी काम गर्यो, मतला B ले चा दिन पसी काम गर्यो And C works alone to finish the remaining work, औन ये जुन बागी रएको काम गर्यो How many days will C require, तेस वे C एकले लाई बागी काम पुरा गर्यो कती समय लाग्यो, तेस आमले निकालन पढ़ने स, थिक्सा So, यानेर आमले बुजन पढ़ने कुरा, A रब B ले कामको शुरुवात गरे शुरुमा 4 दिन सम्मों उनले संगय काम गरे तेस पसाड़ी A ले चोड्यो, औन B एकले बोचियो B ले 2 दिन सम्मों एकले काम गर्यो, तेस पसाड़ी B ले बनी चोड्यो अनि बागी रएको जो काम गर्यो, तेस लाए C एकले ले पुरा गर्यो, है अब आमले यो निकालनों सकी, C लाए तेको काम पुरा गर्न, बागी रएको काम पुरा गर्न, कती समय लागे को होला, ठीक सो अब अरशो आम यो प्रशन लाए solve गर्ने तरीका, एसला आमी दुटा तरीका बड़ा solve गर्न सक्सों, एवडा तरीका महले पुरानों वीडियोस मा पनी सम्झाय गोशू, जानी रा हामी टोटल वर्क लाए 1 मानेर, एस तो टाइप को questions वरलाए easily solve गर्न सक्सों, तियो ब job in 12 days, सो एर बीले मीलेर एवटा काम बार दिनमा गर्न सक्सों, निपाली ट्रांसलेशन गर्न दायरी एसर लेकनो लाएत, तेस पसाड़े आमले यानिर एक दिन को वैल्यू निकाल नियो, सो एर बीले एक बाई बार काम गर्न सक्सों, एक दिनमा, युनिटरी मार्क को बेस एक बार काम गर्न सक्सों, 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 एले छोडियो, एले छोडिशागे पसी B एक लेशा, B ले अब थब 2 दिन को लागी काम गरेगोचा, तेसो बी ले बनी 2 दिन मा कही काम तो सक्काया को ओला, त्यो कती काम सक्काया, त्यो हमेनी काल स्वाईता So, B can do 1 work in 16 days, कोईचिन मा दिये को सकी, B लाई, योड़ा काम गरना 16 दिन लागसा, C लाई बनी 16 दिन लागसा, यो 2 टेको लागी बराबर साइधा Or, B can do 1 by 16 work in 1 day, यावड आमले 1 देको निकालेओ, अनि B ले कती दिन समा काम गरेगोचा, दुई दिन समा, तेसो बे दुई दिन मा कती काम गरेगोचा, 1 by 16 into 2, अथा 1 by 8 गरेगोचा, त्यो यानि रो 1 by 8 आएगोचा तो यावड आमले 1 by 3 निकालेओ, यावड आमले 1 by 8 निकालेओ, यो बनेको सक्की शक्के को काम हो, शो नेक्स सिस्टेम लागाने निकालसा, total work done, शक्की शक्के को काम, या पूरा भयको काम बने रो लेकनोवला, 1 thai plus 1 by 8 So 1 by 3 plus 1 by 8 3 by 8 3 by 8 3 by 8 3 by 8 4 prime numbers अनि यानिर 8 plus 3 आयालच total हुँँज 11 by 24 यो आमरो सक्की सक्के को काम हो remaining work निकालनो परियोब बागी रहे को काम जो की C ले पुरा गरने मलाच So 1 बड़ सक्की सक्के को काम आम टो माई- गरतीन हुँज 10 by 24 यो काम कसली पुरा गर्श Obviously C ले पुरा गर्श अब आमलाए C को वैल्यु दियेगुज Question माई C ले एवटा काम गरने 16 दिन लगाऊँज B लाइबनी 16 लागचने हो C लाइबनी 16 लागने हो Question ले आमलाई clearly given group मान दिये कुछ आयो so c ले यवटा काम 16 दिन्मा गरना सक्ष this way c ले गरना करने काम तो एथी ओंत 13 by 24 so यवटा काम 16 दिन्मा गरना सक्ष बने 13 by 24 काम कदी दिन्मा गरला simply गुणा गर दिनोंच 16 into 13 by 24 मनेर 8 दूनी 16, 8 दूनी 24, 13 दूनी 26 by 3 so 26 by 3 लाई यहती आमले mixed fraction मा लेखने होगने 8 2 by 3 मनेरा लेखना सक्षां 8 3 दूनी 24, 24 मा टू जोडने होगने 26 है so 26 by 3 लाई आमे इसरे लेखना सक्षां 8 2 by 3, एसको मतलब c लाई remaining काम पुरा करना लागने समय कती हो 8 2 by 3 देज यही यो प्रश्न कुर्टतर होएत 4 के गारों के बंस हैना कोसरे आमले equation लाई solve गरेऊ सुरूमा आमले A plus B ले 4 दिन मा कती काम गरे त्यों निकालेऊ त्यस्पिसे B ले 2 दिन मा कती काम गरेऊ त्यों निकालेऊ त्यों निकालेऊ और रिमेडिंग वक कुले पुरा करसा obviously जो मान से बागीस दोएट आटा भागी सके A बनी भागयों B बनी भागयों को बागी सा C ले रिमेडिंग वक पुरा करसा यह 2 by 3 देज मा finished एसमा एक्स मानने जंजट ने चाहिए न लेन जी उन्छा, यह प्रशन को लागी यह इने शोटो तरीका वाईता है Q2, to do a certain work, B would take time thrice as long as A and C together and C twice as long as A and B together कुने यूटा काम पुरा गर्न, B लाई A रब C बन्दा टेबर समे लाग्सा रब C लाई A रब B को बन्दा डॉबल समे दुई गुना बेसी समे लाग्सा The three men together complete the work in 10 days यह यूनियर ले मिलेर काम गर्ने हो गने, दस तिन मा काम सा काउना सक्सान तेसवाई, in how many days A alone can complete the work तेसवाई A लाई, एक लाई, शो काम पूरा करना काथी समे लाग्सा यह आमली निकलने ठीक So S लाई साहाँ आमें दू योडा केस बनारों सॉल गर्साँ सबसे पहला तब यह B वाला रिलेशन यूज़ गर्नोंच B वुद टेक टाइम थ्राइस, as long as A and C together यहाँ देखिए, यहाँ समको रिलेशन यूज़ गर्नोंच नेपाली बासामा बन्नो पर दाहरी A रा C लाई मीलेर जथी समय लाग्सा तेसको 3 गुना समय B लाग्सा आमले A रा C लाई यहाँ एदी X सपोस गर्दीने हो बने B उने उगतियोंच 3 X उन्ज़ यहाँ आमरो Case 1 को स्टार्टिंग लाइन होंज़ जाईत So Case 1 मा, मानो A रा C ले मीलेर यहँटा काम X दिनमा गर्ना सक्सन Let A and C take X days to complete our work तेसो भई B लाई तेही काम पुरा गर्ना कती समय लाग्स 3 X days, तीन हुना बेसी समय अब यहाँ यहाँ डर गर्नुसत यह लाइन तो तबाईले अब डाइरेक्ट लेक्न सिग्म कर्णे उचे A प्लस C ले एउटा काम X दिनमा गर्ना सक्सन बने A प्लस C ले एक दिनमा कोथी काम गर्ना 1 by X B ले एउटा काम 3 X देजमा कर्ना सक्सा बने B ले एक दिनमा कोथी काम गर्ना 1 by 3 X अब यह दुट अला जोड़ दिने होगने A प्लस B प्लस C बांच अब बांच अब क्लियरली देखिराथ अब यह दिनमा कोथी काम गर्ना सक्सन बने पूरही काम गर्ना कोथी समय लाग्स पूरही काम गर्ना लाग्ने समय बनेगो यहसको रेसिप्रोकल हुँज़ मतलब 3 X by 4 देज युनिटर मैफरेट को एकदम बेसिक कंसेप्ट आइद सो हमरो अनुसार A प्लस B प्लस C लाई पूरही काम गर्ना 3 X by 4 देज लाग्स तरह प्रश्ण अनुसार A B रसी लाई मी लेर काम गर्ना दोस तिन लाग्स तेसवाए आमी लिखना सक्सां कि हामले निगाली को 3 X by 4 बनेको प्रश्ण को 10 पराबर हुँँच क्रोस मल्टिप्लाई गर्दीन योगने X को बैले आउं 40 by 3 4 ले 10 ले मल्टिप्लाई गर्ने 40 उन च और यो 3 ले डिवाइड भयाल च 40 by 3 आयो X को बैल्यू यो X को बैल्यू लाई हामी यानिरो राग्दीन सां यो 3 X मा सो B को लागी हामी बैल्यू निकालना सक्सां की B 1 ले लाई 100 काम गर्ना कती दिन लाग्ष सो B takes 3 X यानिर आमले 3 X सपोज गरेगा थियों सो X को इस्थान मत बैले 40 by 3 राग्दीनी हो 3 रो 3 काट्टीन च सो B 1 ले लाई 100 काम गर्ना 40 दिन लाग्ष बने रामले निकालियों S को अर्थ B ले 1 दिन मा 1 by 40 काम गर्ना सक्सा B को बैल्यू आमले थावए अब आमरों बहांच Case 2 Case 2 मा यादेगी यासां बनावनियों C twice as long as A and B together मतलब A रब B लाई जती दिन लाग्ष So suppose मानो A रब B लाई Y दिन लाग्ष बनी C लाई कोथी लाग्ष 2Y देज लाग्ष ये को रामले लेखने हो So case 2 मा मानो A रब B लाई Y देज लाग्ष कुनियोटा काम गर्ना This way C लाई कोथी लाग्ष 2Y किन वने twice बने उस अब याँआवड फेर हामी So A plus B plus C को रिलेशन निकालना सक्सों A plus B ले एक दिनमा गरने काम 1 by Y होँँच C ले एक दिनमा गरने काम 1 by 2Y होँँच So A plus B plus C can do 1 by Y plus 1 by 2Y यो दो टाला add करने होँदी 3 by 2Y होँँच यो एक दिनको काम 1 दिनमा एठी काम This is why पूरे काम वन वक गरना करी लागसा, यह को रेसिप्रोकल 2y by 3 है, सो यह वड़ बनी आमली a plus b plus c को value निकालियों 2y by 3 प्रश्न अनुसार्त यह को value 10 हो, सो 2y by 3 बराबर बनी कती होंच, 10 होंच यह वड़ा हामी, easily y को value निकालना सक्सा, 10 गुणा 3 गरनी वनी 30 10 लाइ दुएले भाग गर दिने होने 15, सो y को value 15 आयाल स, सो y को value 15 निकालियों सक्की विसी, यह y को value लाइ थबाए यहा राग दिन होंच, 2y सो 2 x 15 कती होंच, 30 होंच, यह को मतलब C लाइ 30 दिन लागने रहेश, कुणी योटा काम गरना, तेसवाए एक दिन मा कती काम गरस, C ले 1 by 30 काम गरस, सो यह वड़ा हमले C को value बनी कालियों अब अरो दोस्ता, आमनेसंको A plus B plus C को एक दिन को कामश, 1 by 10, कीनो मनि A plus B plus C ले पूरे काम तवस्तिन मा करना सक्सा, कुईस्चिन मा बनेगो छो स, तेसवे एक दिन मा करने काम कदी होंच, 1 by 10, B ले एक दिन मा करuntaी काम, 1 by 40, C ले एक दिन मा करने काम, 1 by 30 तो यह दि आमले a plus b plus c वोट b रस e लाइ मायनस गर दिने हो वने को बेक्ती बच्छा a बच्छा इग बच्छा अब बच्छा आना अमले टार्गेट पुराबया आले है तो a can do 1 by 10 वोट आमले b रस e को वैल्यू लाइ मायनस गर दिने हो एसको एंसर 1 by 24 आयालस तबा एक दो मजाले lcm नेर गर नौला x a 20 lcm आऊस सामानने 0 गटावो गर नौला 1 by 24 वोटांस एक दिनमा तेस वोई पूरे काम गरना कोरी लागस तेस कोल्टा गर दिनुस 24 वाई एक मतलब 24 थिन लागस एही यो प्रश्न कोर दिनुस्टारो सो केपनी गारो सेन जस्ट दु वोटा केस रामर संग बनावनुस्ट तेस पसाड़ी तबाई easily value निकालना सकनोंच अईतर Q3. A and B together can complete a work in 40 days A रबीले मीलेर कुने योडा काम 40 दिनमा गरना सक्सन They start the work together उन्यवरले संगय काम सुरू गरे And after 31 days B left the work 31 दिन पसी काम सुरू भयेको 31 दिन पसी बीले सोड़े । यसमण आम यो भूजन सक्सों की a रब B ले संगय साई 31 दिन समा काम गरे तेस पसाड़ी B ले सोड़े And the whole work is completed in 46 days अई पूरही काम 46 दिनमा सक्क्यो So यसला है तबाई यसरी भूजन सक्नोंच यो पूरही कामों यो सक्काउन साई 31 दिन लायेको रहेश अब आमले निकालनू सेसमा Find the time in which a alone can complete 50% of the work या नेरो पूरही काम सक्काउन कती दिन लाग्स वनेरो सोदेग वायेन 50% मतलब आधा काम सक्काउन कती दिन लाग्स Obviously शुरू मात हम ये निकालने वाला सोंकी पूरही काम सक्काउन कती लाग्स पूरही काम सक्काउन मन्नोस 10 दिन लाग्स वने आधा काम सक्कावन कदी लागला, 40 इन लागला, आई ना, एकदम सजेलो सो, पोहलो टार्गेट तो एर वांसे की, पुरा काम सक्कावन कदी दिन लागसा त्यों निगालली, है, सौ, क्यए पनी घार हो सहे न, फर्स्ट लाइन एकदम इजी सेसको, एर बीले मिले रैवड लाग। 40 दिनमा क्ति काम गर शन, उन याओलले कती दिन सम्मौ संगये काम गर एगासान, 31 So 31 दिन मा कही न कही गाम तो सक्काया का उलान So 1 दिन मा यदी 1 by 4 काम सक्काऊना सक्सन बने 31 दिन मा कती काम सक्कायाँ Divine चालिस Directly क्यो तो 31 दिन मा सक्काया काम अब आयो बागी काम, remaining work remaining work को स्रिनिकालनी one बट यो सक्की सक्केकु काम गटायर so 9 by 40 काम बचे गुछ यो 9 by 40 काम साई कुन बेक्तिली पुरा गरेगो वला obviously A ले किने वनी B तर साइड लागेव भागी आले B so 9 by 40 काम कोली पुरा गर्श A एकले ले पुरा गर्श यानिर ते लेख्ये गुछ this remaining work मतलब यो बागी काम A एकले ले पुरा गर्यो कती दिन मा त्यो महत्वण हो पुराई काम सक्काउना 46 दिन लागेव औनी B लेचाई 31 दिन पोची छोड़े रगवएको हो एसको मतलब अन्तिम को 15 दिन A एकले ले काम पुरा गर्यो र एही 15 दिन मा उसले बागी काम सक्काई भोला स्वामियानिर लेखना सक्साँ कि बागी रएको काम A एकले ले पुरा गर्यो तर कती दिन मा पुरा दिन मा सो अब इसमा नंबर फ्रीट गर्दीने मनेस्तो दिखिना A can do 9 by 40 रिमेनिंग वाग बने उगा दिदा 9 by 40 वाग कती दिन मा सक्काई को वला 15 दिन मा सो 9 by 40 काम यदी 15 दिन मा सक्काई भने पूरे काम गर्न कती दिन लागने रेश एलाई 15 गोणा S को उल्टा 40 by 9 सो 3 पुरे काम गर्ना 20 by 3 लाग सबने आधा काम अथवा 50 परसेंट काम या निरजोले के किसा 50 परसेंट काम करना कती लागला इसको आधा 20 by 3 को आधा मतलब 100 by 3 100 by 3 ला में लेकना सक्क्सों 33 1 by 3 days यही यो प्रश्न को उत्तर हो कुने ठाव माता पालाई दावड बही रासा भने भीसी तबाई वीडियो रिवाइट गर्रों दोबारा यहना सबना साथा कुईचिन नम्बर 4 तो कम्पलीट असर्टेन टास्क कुने यवडा कारिय गर्ना को लागी X is 30% more efficient than Y X मने गो Y बन्दा 30 प्रतिशत बड़ी छमता वांस and Z is 20% less efficient than Y रस Z बन्ने पेक्ती Y बन्दा 20% प्रतिश कौम चमता वांस वागी तुगेदर यह उन्योर ले संगय काम गर्ने होगनी दे गन कॉम्पलीट दो वागीन 44 दीज 24 दिन मा काम निप्ता इदिन संगय काम गर्ने होगनी Y and Z together work for 70 days Y रा Z ले मीलेर सत्तरी दिन संगय काम गर्ये In how many days will X complete the remaining work alone तेस पसी बांकी रहे को काम लाई X एकले ले कोदी दिन मा पुरा गर्ना सक्ष त्यों हमले निकलने So कईली बनी यह efficiency संग related question आयो वाई न इस्तो percentage type को दीर आयो बनी सुरू माता पाई के गरने होंचे ratio निकलने होंचे आम एशा ratio of efficiency निकलने होंचे इस्तो type को equation solve गरने होला एकदम easily solve बायालच So let's see the solution सबसे बल आमले निकलने हो efficiencies को अनुपात चमता को अनुपात निकलने X is to Y is to Z बने रहा ठीकसा यानिरो Y को value आमले 100 सपोज गरने हो 100% तेस्पसी क्यों होंचा X बने को Y बन्दा 30% बेशीच चमता बायानो बने X को efficiency बायालच एकसे 30 और ये Z बने को Y बन्दा 20% काम चमता बायानो बने Z को value बायालच असी 100-20% 100 कर दिन्यो 80 value एकदम simple और यावट जीरो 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 का आट दिन्यो बने 13 is to 10 is to 8 13 is to 10 is to 8 अब असला है थोड़ा लैंग्विजमा बुजनुस की के हो यो ratio of efficiency को मतलब इसको मीनिंग होंचा एक दिन मा इसरी बुजनुस इसको मतलब होंचा एक दिन मा यानिर एक दिन बनना आजो तबाई कोनी येवडा particular time लीन शक्नुस तबाई 10 दिन बनी सोचनुस तरह सप्पैको लागी same समय सोचनुआ वला है था एक दिन बड़ बुजदायरे अलिक सचीलोला एक दिन मा यदी एक दिन मा कदि काम होंच द 13 प्लस 10 प्लस 6 मतलब 31 यूनिट काम गरूना सक्षन अथवा 31 यूडा कुडशी बनावना सक्षन येदी सब पयले संगय काम गरूने होगने सो नेक्स लाइन मा आमले निकालने वो टोटल यूनिटस अब वांग दन इन वन डे बाई X प्लस Y प्लस Z X, Y, Z ले एक दिनमा गरूने कुल काम कती हुँँँच यो ती इन्टला आड गरूने होँँच 31 यूनिट वोई वाई 31 यूनिट काम करूशन तरब प्रश्णावनो सार उनियर लेत पूरे काम 44 दिनमा गरूना सक्षन एक दिनमा येदी 31 कुडसी बनाओना सक्षन या 31 यूनिट काम गरूना सक्षन बने 44 दिनमा कती यूनिट काम गरेंगा आवलान 31 गुणा 44 मतलग 1364 यूनिट काम गरेंगा आवलान 44 दिनमा मत पालाई यो प्रश्णा सॉल्व गरूने एकदम यो सबसे एजी तरिगा बताई रहाओ हामी आईना x मानेर पनी सॉल्व गरूना सक्षन तर एकदम जहनजटी लोँँच तबाई यो मतलग पालो गरूँच एकदम सरल तरिगा ले तबाई यो प्रश्णा समाधान गरूना सक्षन जहेदा सो टोटल यूनिट हामली निकाले हो 1364 चमालिस दिनमा गरूना सक्षने काम बनी हो 1364 यूनिट सो अब फिरी और को पालो य र जेड ले संगए कथी दिन सम्मा काम गरेगाशन सत्तरी दिन सम्मा यानि रो एन उस्त य र जेड बनी रहाश सो य को वैली हो 10 z को वैली हो 8 यह दुट आला एड गरूने बनी अठार होंच गी होधना होंच सो य र जेड ले एक दिनमा कथी यूनिट काम गरूना सक्षन 10 प्लस आठ अठार यूनिट काम गरूना सक्षन तर उनिय और ले तो 60 दिन सम्मा काम गरेगासन तेसे लोई एक दिन मा एदी 18 yunit या 18 कुडसी बुनावना सक्षन मने 70 दिन मा कती कुडसी बुनावना सक्षन 73 इंटि अठार एक दम सचिल्द इस स्टिप माद एकक रह लेहेक gleichवा कि 70 दिन मा वायररसएड ले कती यूनिट कम्प्लीट गरी सके, सो 1364 वट, 1260 माइनस गर दिन योबने जो एक से 4 यूनिट काम बचेगो स, यो कसले पुरा गरला? X ले किनोबने प्रशनले ते डिमार्ड गर दे चकी, X ले बांकी रहे को काम कदी दिन मा पुरा गर स, सो बांकी रहे को काम हो, एक से 4 यूनिट जो की पुरा गरनू स, X ले X को एक दिन को एफिशेंसी कती हो, 13 यूनिट हो, यानि रेरनुस्त रेशियो मा X को एक दिन को एफिशेंसी कती हो, 13 यूनिट होनी, मतलब 13 कुरसी गरना उन सक्स निपताई धीन्स या औठमा यूकाम सका हुच्स कहते हैं चो के गारों चाहिना निया इस रूम आमले के गड़ने हो रेशियो अफ एफिशेंसी ज निकालने वाईलाई 100 मान देखो ताकी 100 मा तीस परसेंटेज बड़ाई दिनी होगने एकस आयाल से एकसे 30 औनी 100 मा बीस परसेंटेज गटाई दिनी होगने जेड आयाल से चैनसी ज निकाले हों तेस परसाड़ी यो तीन्टेलाई जोड दिनी होगने एक दिन को कुल काम निसकेंज अब उन्यों ले मीले रा काम सबकावने कती दिन मा हो रिमेनिंग कती हो तोटल माइनस बार से साथी एकसे चार यो एकसे चार यूनिट कोले पुरागर से एकस ले कती दिन मा एकसे चार डिवाइड भाई थेरा बराबर आर दिन मा सब क्यों सबसे इजी तरीका यो प्रशन हो शॉल गरने ओके यह बीडियो को लास्ट क्वेशन क्वेशन नंगर फाइफ ए इस ऐसे फिसेंट आस बी एएंड चु शुगेदर बी र सी को सैयुकत चमता बराबर एको चमता चर मतलब बी रसीले मीले र एक दिन मा यतिकाम गरना सखसन एले एक दिन मा त्य आतिने काम गरना सखसन अ तेस पसाड़ी जो बागी काम रहे को हला, ते बागी काम बी एकले ले कोती दिन मा पुरा रहना सक्सा, तियो आम लें निकालें, ठीक्सा? सो यहटा रामरक कोईशनो, ते बहरा रामरक संग एडनो वला कासरी आम एचला समाधान करने वाला सो, यानि रा यह एर बीलाई कती दिन लाग्षा बने रोतियो दिये कुछा, शी एक लाइला कती दिन लाग्षा त्युबन दिये कुछा, अब यह दुटेल आमले आड गर द सक्सा तेसब़ एक दिन मा कथी काम गर्षा एक बाई साथी योबनी सजीलो अब यह दो इटाला जोड दिन होंजा जोड नी बित्ती के के आयालो अब 36 गो यह एक बाई चाथ इसरी निकाल ना सक्ना होंजा जोड थोलो संख्या कमन होंजा तेसब़ डारेक्स गर्ना सक्ना होंजा पारवड़क गर दियावे जान सुचिलों त्यों पास निया पंद्र पंद्र दुनी 30 30 इंटू चा एकसे असी असको LC मन्ज़ अब एकसे असी लाए चात्तिस ले भाग गर ने पास पटक, एकसे असी लाए शाट्ति ले भाग गर दाए तीन पटक पास प्लस थीन हाट आट भाई XA उसी अब चार ले काट देनूस दुई पटक, चार ले ला काटने वने 25 पटक, चार ले लाए काटने वने 25 पटक तो 2 बाई 25 आसा उसा तो A प्लस B प्लस C ले एक दिनमा कथी काम गरना सक्सन 2 बाई 25 सक्क्यों एजी एक दिन को काम हमले निकाले हो 2 बाई 45 अब यानिर यहोड़ा महत पून लाइन आम लाई दिये को थियो कि A is as efficient as B and C together मतलब B रँ C ले एक दिनमा जती काम गरना सक्सन सपोज मानों B रँ C ले एक दिनमा यदी X unit काम गरना सक्सन या X काम गरना सक्सन अ ले पनी एक दिनमा उती काम गरना सक्स X unit काम गरना सक्स यह हो यह line को meaning सब नेक्स सिस्टेप मां में यह सपोज गरने वाला संँ कि मानों A ले एक दिनमा X work गरना सक्स अतबा X unit काम गरना सक्स तेस बाई B रँ C ले पनी सेम X वोक गरना सक्षन एक दिन मा ते बेड़ता यो दुटागो एफिशेंसी बराबर सा सो यानिरा आमले डारेक्ली एक दिन को काम सपोस गरेगो उनाले डारेक्ली जोड़ी आलजो आमी A प्लस B प्लस C यो तिन्टे को एक दिन को काम कोती होंचा X प्लस X 2X वोक उन्झा कीन निकाल हामली यहाँ? कीन अबने बहर कर यहाँ रेंडो स्था आमले A प्लस B प्लस C को बैल्यो निकाल है Sँ 2x 45 यो जाए एक दम प्योर नमबर को फ्रम्मा आए जो स ada यानिरंट फेर हामली A प्लस B प्लस C को बैल्यो निकाल हासं तरा x को फ़र्म मा, 2x So, 2 डिक्चे होंच, बराबर होंच, right 2x बने को कती होंच, 2 x बराबर होंच किनावनी, यो बनी यो बनी 1 दिनको काम हो यो बनी 1 दिनको काम हो पलस पलस बीपलस С को 2 रटु गारड दिन, यो बनी x को मान कोती आयाले, 1 x 4 लेईस बने रहाएव। सो एसको मतलब महयो A ले X वक अत्वा 1.40 काम गरना सक्ष एक दिन माँ सो आमी यो बनना सक्षँ हूं कि A लाइप पुरही काम गरना कती दिन लाग दर रहाईश .40 दिन लागने रहाईश A को था भएव आमलाई 45 डेज लागने रहिशा अब आमी बी को निगालना सक्षां आमलाई A प्लस B को था शा कि A प्लस B ले एक दिनमा एक बाई चातिस काम गर्शा अबने रहिना तोड़ा याद पनी राखने बढ़ने होंचे कि यान लेहे गटा सो आमले A प्लस B ले एक दिनमा कोदी काम गर्शा 1 पाई चातिस अनी बारकर आमला यो थाव अगयो की A ले एक दिनमा एक बाई प्लस अलिस काम गर्शा याने रहिना सो यान यामले A प्लस B बड़ा A लाए माइनस गर्थीनियो बने को बेक्ती बाच्छा B बाच्छी को बाच्छा ना बाच्छा है सो B कैन डू 1 बाई 36 बड़ा 1 बाई 45 माइनस गर्थीनियो सो एसको एंसर है आल्सा 1 बाई 180 सामान्नियो 1000 बले राग दिनमा सक् Pharisee सो 1 बाई 180 बाई 180 बाई डोमेर को बाई h bake बाई 180 बाई 21 दिनमा सक्सा रागस दिनमा 10 बाई एक दिनमा करना सक्षा 108 बाई 1 बाई 9 बाई अपा प्रश्णमा ये बनियाक चा.k e-20 मिले रा 10 संमी संही संगाही काम करी तेसे भई हम्रो टार्गेट रहांचे कि A र सीले मीले र 10 तिन मा आखिर कती काम सक्खाए सुर्मा तियो तो निकालनों पर्यों नी अन्य पो रिमेनिंग वो काउंचे तो या निरा हमी निकालने वाला सो A प्लस C को बैल्यू A को काम मनेको 1 by 40 या वट लिनूस C को काम मनेको 1 by 60 यो यो तो जान क्वेशिन मा दिये गे ती हो या निरा है सो ची जरू तोड़ा याद राखे वुसी तो बहला लेखना सवजिलों जगे अब 1 by 40 र 1 by 60 1 by 40 रो 1 by 60 को LCM मनेको फेरी ते यो एकसे अस्या होसा 110.1 ले भाग गर दिने वने 4 पटक, 110.1 ले भाग गर दिने वने 3 पटक सो 7 by 110 काम सक्काउने रहेशन एक दिनमा तर उनियोरले तो 10 दिन समसंगे काम गरेगाशन तेसवए 10 दिनमा कथी काम सक्काय काउलान इन्टू 10 कर दिने वने 7 by 18 यो काम सक्काय सक्केगा होन तेसवए रिमेनिंग वक अब आमेनिंगालन सक्साओं तेसवए रिमेनिंग वक कर दिने 1-7 by 18, 11 by 18 यो कोली पुरा गर दिने वो 2 बनने बेक्तिले बनने बेक्तिले पुरे काम योडी 1-8 दिनमा करना सक्सा यान लिकालेगा समामले 1-8 दिनमा करना सक्सा वने बाकी रएको जाबो 11 by 18 काम करना कती दिन लागला एक से असी गुणा 11 by 18 अठार ले 1-8 लाए 10 पटक काड़ दिने 10 इनक्यों 11 दिन लागने रिज़ए सो एसरी तबाईले एवटा लोजिकल सीक्वेंस मा क्वेशन सरू सौल्व गरनना सक्वन बडशा और ये बल्ला तबाईला फ्लो समझ माहा होसे के पहला कुण लाइन लेखने तेसकी कुण लाइन लेखने यो सब प्रैक्टिस गरी-गरी मात्र डेबलम हुने चीज़ू तेसले येदी मानननु सुरूमा तबाला कैच अच अप गरनना थोड़ा गारो बहए बनी तेस्तो दुखना मानननु अला एक दुछ उड़ी प्रैक्टिस गरननु सुरूमा तबाई येश्टो टाइप को क्वेशन एकदम ईजली सौल गरना सौनुल जाइताग। ओके यो वीडियो माय थीने होप यसमा एक्स्प्लेन करेको सप्पई गुरा तबले रामर सुंगा भूजनु भायको वाला यदी यो वीडियो मान परेको समने लाइक र शेर पक्के बनी गरननुस रमेरो यूट्यू चैनल मैथ अदिक्शन लाए सब्सक्राइब गरनना न निक्शन वीडियो